पाकिस्तान किस तरह दोगला देश है इसका अंदाजा आपको ये वीडियो देखकर जरूर लग जाएगा आप भी कह पड़ेंगे कि एक बार को किसी विसेले शाम पर रोसा किया जा सकता है मगर नापाक पर कभी नहीं बिखारी हो चके पाकिस्तान की अमेरिका ने 300 मिलियन डॉलर की फंड रोग दिये जिसके बाद पाकिस्तान आर्मी चीफ भारत के सामने बाच्चित के प्रस्ताफ के बाहने गड़ गड़ाने लगा ताकि भारत से वैपार बढ़ जाये और कुछ कमाई हो सके मगर भारतदारा कोई भावना मिलने पर पाक आर्मी चीफ ने फिर से भारत को धमकी देना शुरू कर दिया है दरसर पी-ं मोदी शायद नापाक की असलियत अच्छी तरह समसते हैं यही कारण है कि भारत ने पाक आर्मी चीफ के प्रस्ता पर कोई ध्यानी नहीं दिया। अब खबर आ रही है कि 6 सितंबर को पाकिस्तान की डिफेंस डे यानि रक्षा दिवस के मौके पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने भारत को धंकी दे दी है। एक कारिकरम में जनरल बाजवा ने भारत को धंकी दी है। पर मनाने लगे हैं। पाकिस्तानी मारे गए और खायल हुए थे। इसके बाद उन्होंने कहा बॉडर पर वहे खूंग के हर कत्रे का हिसाब हम लेकर रहेंगे। बाजवा ने हर पाकिस्तान को देश का सैनिक करार दिया। बाजवा की माने तो 65 की जंग के दोरान जो बहदुरी दिखाई गई थी वह एक बड़ा सबक है। और आज को युवा के लिए एक प्रेणा है। बाजवा के मताबिक 65 और फिर सन 1971 में हुई जंग से पाकिस्तान ने काफी कुछ सीखा है। बाजवा ने दोराय कि पाकिस्तान की सेनाओं ने आतंवात के खिलाब बहुत बड़ा वालिदान दिया है। उनकी माने तो पाक में घर, स्कूलों और नेताओं को आतंव की निशाना बनाते हैं और आतंव को कमजोर करने के लिए कोशिशें जारी हैं। पाक आर्मी चीफ्स जनरल बाजवा के सुर्फ भारत को लेकर अचानक से बदल गए हैं। कुछ दिन पहले तक बाजवा भारत के साथ शान्ती की वकालत कर रहे थे। बाजवा ने कारिकरम के दौरान कश्मीर के लिए लड़ने वाले लोगों को श्रधांजली दी। उन्होंना कश्मीर में जारी आतंवात को आजादी की लड़ाई करार दिया। बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान पिछले दो दश्कों में मुश्किल दोर से गुजर रहा है और ये लड़ाई अभी तक जारी है और आगे भी जारी रहेगी। यानि कुल मिलाकर देखा जाए तो पियम मोधी पाकिस्तान की नस नस से वाकिफ हैं और इसलिए पाकिस्तान को एक ठेले के भी साहता नहीं दी। शायद वो जानते हैं कि रंग बदलने में पाकिस्तान ने गिरेट को भी पीछे छोड़ा हुआ है। ये अन्वान सच भी साबित हुआ। भारत के सामने अपनी दाल गलती ना देखकर नापाक ने फिर से अपनी आउकाद दिखा दी है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर करें। आगे ऐसी खास खबर देखने के लिए मेरे साथ बने रही है। जै हिन जै भारत।